आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ अब दोस्तों Question में क्या बोलाएं कि एक लॉंग थिन वायर इस प्लेजड आलोंग Y-Axis ठीक है? जस्ट आउटसेट दे फ्रेम ओफ रेफरेंस यहां पर हमने रख रखिये देर एक्जिस्स अ यूनिफॉर्म माइनेटिक फिल्ड अफ तेन तो पावर माइनस 6 टेसला अलोंग दो X-Axis ठीक है? इस डिरेक्शन में calculate the magnetic field at 0.00,2 मतलब 0.02 मतलब Z-Axis के अलोंग यहां पर 2 meters पर ठीक है? यह Y-Axis हो गई हमारी और यह X-Axis हो गई और 0.2 M मतलब तीनोंगे 2 meters पर हमें क्या find करनी है? Magnetic field when the wire carries a current 10 A दे रखा है ठीक है? तो अब देखो अगर हम Z-Axis के अलोंग, यहां पर अगर हम magnetic field देखे तो यहां पर भी देखो along the X-Axis हमारी magnetic field है ठीक है? तो मतलब इस डिरेक्शन में हमारी magnetic field होगी इस point पे और उपर की तरफ हमारा क्या है? current जा रहा है ठीक है? तो हम क्या बोल सकते? यहां पर जो magnetic field इसकी तयार होगी इसकी magnetic field कुछ इस तरीके से तयार होगी बराबर ऐसे X-Z plane के अंदर ही इसकी magnetic field तयार होगी इस तरीके से ठीक है? तो हम क्या बोल सकते? magnetic field कितनी होगी? हमारी mu naught I ठीक है? mu naught I upon 2R ठीक है? जहाँ से R हमारा radius होगा तो Z पर देखे या X पर देखे दोनों साइड हमारी क्या है? हमारी symmetrical conditions होगी तो mu naught I upon R हमारा होगा तो magnetic field का strength तो हम क्या बोल सकते? Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students कभर होसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 84444 उपर